तो दोस्तों टिकटॉक पे कुछ समय से यहाँ पे Ben ten वाला ट्रांसफॉर्मेशन वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम आप सभी के लिए यहाँ पे एक और डिफरेंट और सबसे अलग वीडियो का tutorial लेकर आ चुके हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का वीडियो बना करके दिखाने वाले हैं जो यहाँ पे Ben ten से ही रिलेटेड है। तो अगर आप यहाँ पे इस वीडियो को बनाना चाहते हैं तो आप टिकटॉक पर ज़रूर बनाएं। यहाँ पे वीडियो टिकटॉक पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है और आपका वीडियो अगर आप बना करके अपलोड करते हैं तो चांस है कि आपका वीडियो भी यहाँ पर टिकटॉक पर वायरल हो सकता है। तो अगर आप यहाँ पे कुछ इस तरीके का वीडियो को बनाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। बहुत ही आसान तरीके से हम आपको यहाँ पे केवल काइन मास्टर एप्लीकेशन को यूज करके यहाँ पे आपको ऐसे वीडियो को बना करके दिखाने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है कि अपने काइन मास्टर को आपको ओपन करना है और काइन मास्टर को ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ पे इस प्लस वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है और बीच वाला आपको यहाँ पे रेशियो क्या करना है, आपको सेलेक्ट कर लेना है। और इतना कर लेने के बाद आपको क्या करना है कि आपको ऊपर में एक मीडिया का ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे, तो आपको मीडिया वाले ऑप्शन में जाना है और आपको अपना एक नॉर्मल सा वीडियो आपको ले लेना है। तो आपको यहाँ पे वीडियो को शूट कैसे करना है हम आपको यहाँ पे बता देते हैं। तो यहाँ पे इस वीडियो में साउंड भी है, तो पहले हम यहाँ पे क्या करते हैं कि इस वीडियो पे क्लिक करते हैं और यहाँ वॉल्यूम में जा कर के साउंड को ऑफ कर देते हैं। और आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको सिंपली एक घड़ी को हाथ में पहन लेना है और इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि आपका हाथ थोड़ा भी नहीं हिलना चाहिए। और आपको यहाँ पे चार से पाँच बार आपको यहाँ पे इस तरह से आपको घड़ी को घुमाना है पाँच बार और उसके बाद ऊपर से ऐसे मार देना है। और इतना करने के बाद आपका वीडियो यहाँ पर शूट हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। और इसके बाद आपको लास्ट में एक कटिंग करना होगा। आप जैसे ही यहाँ पे हाथ मारते हैं घड़ी के ऊपर, वैसे ही आपको मतलब घड़ी को टच करने से पहले ही आपको यहाँ पे वीडियो को रोक करके आपको यहाँ से क्या करना है कि कैची वाले ऑप्शन पर जाना है और इसके बाद इसके आगे का जो पार्ट है यहाँ पे उसको सेकेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके कट कर देना है। और इतना करने के बाद अब आपको यहाँ पे एक ग्रीन स्क्रीन को लेकर के आना होगा। तो आप यहाँ पे जैसे ही आते हैं और अपने हाथ पे मतलब घड़ी को घुमाना स्टार्ट करते हैं, वैसे ही आपको वीडियो को रोकना होगा। और उसके बाद आपको यहाँ पे लेयर पे क्लिक करके आपको मीडिया वाला ऑप्शन में जाना है और एक ग्रीन स्क्रीन को आपको डाउनलोड कर लेना है। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, तो आपको उसको डाउनलोड कर लेना है। और उसको डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको क्रोमा की का, तो आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे क्लिक करके इसको ऑन कर देना है। और ऑन करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको इस जो आपको दिख रहा है वहाँ पे ग्रीन स्क्रीन उसको आपको घड़ी पे ला करके सेट करना है। तो यहाँ से हम इसको थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, जिसके कारण यहाँ पे थोड़ा सा अच्छे से दिखेगा ये मतलब घड़ी का जो ग्रीन स्क्रीन वीडियो है Ben ten वाला। तो आपको इसको लाना है और अपने घड़ी के ऊपर आपको एकदम अच्छे से इसको सेट कर देना है। और इसको सेट कर देने के बाद अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको वीडियो को स्टार्ट करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे देख लेना है कि आपका वीडियो एकदम अच्छे से सेट हुआ है घड़ी के ऊपर या नहीं। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको घुमाना है और इस तरीके से यहाँ पे सही हो चुका है, मतलब सेट हो चुका है। और यहाँ पे क्या करना है कि मेरा वीडियो थोड़ा सा छोटा हो गया है, तो आपको वीडियो पे क्लिक करना है और स्पीड कंट्रोल में जाना है और यहाँ से स्पीड को थोड़ा स्लो कर देना है। तो अगर आपका वीडियो यहाँ पे छोटा होता है तब आपको यहाँ पे ऐसे करना है, और नहीं तो आपको यहाँ पे ऐसे करने का कोई भी ज़रूरत नहीं है।
और इस तरीके से आपको यहाँ पे सेट कर देना है। आपको यहाँ पे क्या करना है कि जो यहाँ पे green screen video है उसको आपको यहाँ पे एकदम लास्ट तक ला करके रख देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे ही आपका green screen video यहाँ पे घड़ी वाला ख़त्म होता है वैसे ही आपको यहाँ पे हाथ को मार देना है घड़ी के ऊपर। और इतना कर लेने के बाद अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको यहाँ पे एक और वीडियो को लेकर के आना है। तो आपको उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आपको सिंपली क्या करना है कि आपको यहाँ पे मीडिया वाले ऑप्शन में जाना है और मीडिया वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे इस वीडियो को लेकर के आ जाना है। और इस वीडियो को लेकर के आने के बाद आपको यहाँ पे इसको अच्छे से सेट कर देना है और इसके बाद आप यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करके देख सकते हैं। यहाँ पे आपका वीडियो एकदम हंड्रेड परसेंट परफेक्ट बन करके रेडी हो जाएगा। तो आप यहाँ पे बहुत ही आसानी से ऐसे वीडियो को बना सकते हैं और यह वीडियो टिकटॉक पे काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। तो आपका वीडियो यहाँ पर जब बन करके रेडी हो जाएगा तो आपको यहाँ पे एक सेटिंग के ऊपर शेयर का ऑप्शन दिखेगा। आपको यहाँ पे क्या करना है कि इस शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और एक्सपोर्ट पे क्लिक करके वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना।